त्योहारों का सीजन शुरू हो चुका है। हालांकि दिवाली आने में अभी भी कुछ दिन बचे हैं। दिवाली से पहले धनतेरस के त्योहार को मनाया जाता है और मान्यता अनुसार इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा करने से आरोग्य का वरदान मिलता है, यानी कि हमेशा हेल्दी रहने का। तो चलिए बताते हैं इस वर्ष धन्वंतरी पूजन का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त और पूजा विधि क्या है। नमस्कार, मैं भावना सांखला और आप देख रहे हैं news18 hindi originals. Dhanteras पर मां लक्ष्मी, कुबेर देवता की पूजा होती है, लेकिन इस दिन को भगवान धन्वंतरि का जन्मोत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। भगवान धन्वंतरि औषधि के देवता हैं। इन्हें आयुर्वेद और वैद्यक शास्त्र का प्रणेता भी कहा जाता है। इनका इतिहास समुद्र मंथन से जुड़ा है। मान्यता है कि धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरि की श्रद्धा पूर्वक पूजा करने से आरोग्य का वरदान मिलता है। धनतेरस पर धन्वंतरी पूजन कब और कैसे करें, इसके लिए हमने ज्योतिष आचार्य पंडित दशरथ नंदन द्विवेदी से बातचीत की। ज्योतिष आचार्य ने धन्वंतरी पूजन के लिए सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त बताया है, लेकिन उससे पहले हम बताते हैं कि भगवान धन्वंतरी कौन है और उनसे जुड़ी हुई रोचक कथा क्या है। शास्त्रों के अनुसार भगवान विष्णु के 24 अवतार माने जाते हैं। समुद्र मंथन के दौरान भगवान विष्णु ने कई अवतार लिए। उनमें से कार्तिक मास की त्रयोदशी तिथि को भगवान विष्णु धन्वंतरी जी के रूप में अवतरित हुए। तभी से हर साल भगवान धन्वंतरि के जन्मदिन को धनतेरस का त्योहार मनाया जाता है। धन्वंतरी भगवान की चार भुजाएं होती है। उनके एक हाथ में आयुर्वेद ग्रंथ तो दूसरे हाथ में औषधि कलश होता है, तीसरे हाथ में जड़ी बूटी और चौथे हाथ में शंख होता है। धन्वंतरी भगवान आयुर्वेद के जनक माने जाते हैं, इसीलिए धनतेरस पर भगवान धन्वंतरी की पूजा करने से आरोग्य का वरदान मिलता है। चलिए अब आपको बताते हैं ज्योतिषाचार्य के अनुसार इस वर्ष धन्वंतरी पूजन का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त क्या है। ज्योतिष आचार्य के अनुसार इस वर्ष कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि 10 नवंबर के दिन ग्यारह बजकर तीस मिनट पर शुरू हो जाएगी और इस दौरान अभिजीत काल धन्वंतरी पूजन के लिए सर्वश्रेष्ठ है। पूजा के लिए अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तीस मिनट पर शुरू हो जाएगा। इस दिन विधि पूर्वक भगवान धन्वंतरी की पूजा करने से व्यक्ति के जीवन में रोगों का नाश होता है और व्यक्ति स्वस्थ रहता है। क्योंकि भगवान धन्वंतरी आयुर्वेद और वैद्यक शास्त्र के प्रणेता माने जाते हैं, इसलिए खासकर मेडिकल फील्ड से जुड़े लोगों के लिए धनतेरस विशेष महत्व रखता है। भगवान धन्वंतरी से जुड़ी ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।